आज हम करेंगे डिवीजन सबसे पहले इसे हम रिपेटिट सब्ट्रेक्शन के थू समझते हैं मान लो हमें दस को दो से भाग करना है तो आप सभी को पता है ये चिन होता है भाग का इसमें हम बार बार दो घट आते जाएंगे सबसे पहले हमने दस में से दो घटाए तो हमारे पास आए आठ आठ में से दो घटाने पर हमें मिले छे छे में से दो घटाने पर चार चार में से दो घटाने पर दो और दो में से दो घटाने पर जीरो यानि ये प्रक्रिया जब तक चलती रहेगी जब तक कि हमारे पास 0 यानि 0 ना आ जाए इसके बाद हम गिनेंगे हमने कितनी बार 2 घटाया है 1, 2, 3, 4, 5 यानि कि हमने 5 बार घटाया है तो 10 को 2 में से भाग करने पर हमें मिलेगा 5 माच, मोहन के पास 3 डिब्बे हैं जिसमें उन्हें बराबर बराबर लट्टू रखने है और 18 लट्टू बराबर बराबर भागों में तीनो डपों में उसे बाटने है बराबर भागों में बाटने का मतलब है कोई भी लट्टू शेश नहीं बचना चाहिए और तीनों डिपों में बरापर एक जितने लट्टू ही होने चाहेंगे तो इसका पहला तरीका तो है कि वो एक एक हर डिपे में रखता जाएगा से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा लेकिन यह एक लंबा तरीका है आप इससे दूसरे तरीके से इस तरह से देख सकते हैं क्योंकि अठारा को हमें तीन में भाग करना है तो तीन के पहाड़े में अठारा कहा आता है छेपे, तीन, चिक, अठारा तो हर टिपे में होंगे छेलटू इसको करने का एक तीसरे तरीका भी है जिसे कहते हैं विस्थित खटाव विधी इसमें हम अठारा को तीन से भाग करेंगे इस तरीके से अब हम देखेंगे तीन का पहाड़ा अठारा तक पढ़ेंगे तीन चिप, अठारा, शेश, जीरो तो यहां भी हमारा उत्तर आएगा शें इसे हम और उधारन की मदद से भी समझ सकते हैं उधारन के दोर पर यदी हमें 488 को 8 से भाग करना है तो पहले हम इस तरीके से बनाएंगे अब जिसे भाग करना है उससे हम अनदर लिखेंगे और जिससे भाग देना है उससे हम बाहर लिखेंगे अब आठ का पहाड़ा पढ़ा जाएगा कहा तर ये सोचने की बात है अब हम अंदर देखते हैं कि पहला अंक है सिर्फ चार आठ के पहाड़े में सिर्फ चार तो आएगा नहीं क्योंकि वह उससे छोटा है तो हम दो अंकों की संख्या लेंगे जो है चवालिस आठ का पहाड़ा चवालिस तक पढ़ना है उससे उपर नहीं जाना है उससे पहले हो सकता है मतलब आठ चोग बतिस अठुप पंजा चालिस और आठ चिक अड़तालिस तो इन दोनों में से आप कौन सा लेंगे ये वाला क्योंकि अड़तालिस जो है वो बड़ा है तो हम यहां लिख देंगे आठ पंजे चालिस अब इसे आप ऐसे लाइन लगाएंगे और घटा देंगे तो चवालिस में से चालिस गए चार अब जो उपर संख्या बच कई है उससे आप नीचे उतारेंगे और यहां लिख देंगे अब आठ का पहाड़ा आप पढ़ेंगे अड़तालिस तक यहां हमने देखा था आठ चेक अड़तालिस होता है तो यहां हम लिख देंगे छें और यहां आजाएगा अड़तालिस और शेश बच्चे का शुन्य तो हमारी भाग पूरी हो गई है और उत्तर हमारा आया है यह यानि की चार सो और तालिस को जब हम आठ से भाग करेंगे तो उत्तर आएगा चपपन यहां मेरे पास दो सो रुपे का नोट है यदि मुझे उसके छुटे करवाने हैं और मैं चाहती हूँ या तो मुझे सारे नोट सो के मिले या फिर पचास के या फिर बीस के तो मुझे कितने नोट मिल सकते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे हमें सो के कितने नोट मिलेंगे तो हम दोसों को सबसे पहले सो से भाग करेंगे और हमें पता है सो दुनी दो सो शेश जीरो तो हमें सो के मिलेंगे दो नोट यदि हम पचास के सारे नोट चाहते हैं तो हमें कितने नोट मिलेंगे? आईए देखते हैं दोसो को अगर हम पचास से भाग करते हैं तो हमें पता है पचास को हम चार गुणा करें तो दोसो आएगा इसका मतलब हुआ पचास के हमें मिलेंगे चार नोट इसी तरह से अगर दोसो को बीस से भाग दिया जाए तो हमें कितने नोट मिलेंगे? बीस एक कम बीस अब ध्यान से देखिएगा बीस में से बीस के जीरो उपर से जीरो उतार ली अब शेश जीरो है लेकिन यहां उपर से एक और अंक आया है तो इससे हम कैसे भाग करेंगे? बीस को अगर हम जीरो से गुना करें तो जीरो आता है शेश तो बीस के हमें कितने नोट मिलेंगे? बीस के हमें मिलेंगे दस नोट यहां मिलेंगे